सुबह चर्चा भी कर रहे थे वो है लॉजिस्टिक स्पेस की, वहां पर मूवमेंट क्यों है। हमने शुक्रवार से ही देखा कि पूरा स्पेस चल रहा था और हमारे साथ एक खास कंपनी Allcargo Logistics के मैनेजमेंट भी बने हुए हैं। हमारे साथ Ravi Jakhar हैं, सीएसओ हैं Allcargo Logistics के सेक्टर पर और साथ ही कंपनी पर क्या आउटलुक है, इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ बने हुए हैं। फ्रेट चार्जेस की भी बात यहाँ हो रही थी, तो कुल मिलाकर पूरा लॉजिस्टिक स्पेस और किस तरह से well place Allcargo Logistics है, इस पर बात करते हैं। रवि, बहुत बहुत स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। सबसे पहले जानना चाहेंगे, क्योंकि फर्स्ट क्वार्टर में अगर हम एक्सपोर्ट नंबर्स की बात करें तो इंडिया के अच्छे रहे हैं, we have recorded a good momentum in that. किस तरह से आपके बिजनेस को फायदा मिला है अगर फर्स्ट क्वार्टर के, अगर आप थोड़ी सी हमें यहाँ पर डिटेल्स दे पाएं, और क्या आपको लगता है कि एक्सपोर्ट का ये जो ट्रेंड है आगे भी जारी रहेगा, क्योंकि लॉजिस्टिक कंपनियों को फायदा मिलता है जाहिर तौर पर।
देखिए, जो इंडिया के एक्सपोर्ट्स हैं वो हमारे कारोबार से डायरेक्टली रिलेटेड हैं, क्योंकि हमारा जो बिजनेस है उसमें जब ये कार्गो बाहर जाता है तो हमारे कंटेनर फ्रेट स्टेशन पे हैंडल होता है, और जब ये दुनिया भर में अलग अलग कंट्रीज में जाता है तो वहाँ पे हमारा जो इंटरनेशनल सप्लाई चेन बिजनेस है वो इस कार्गो को कैरी करता है, तो डायरेक्टली हमें बेनिफिट मिलता है। लेकिन मैं आपको अपना नजरिया भी बताना चाहूँगा कि जो एक्सपोर्ट है उस पर अगर आप एक लॉन्ग टर्म व्यू देखते हैं तो जो गवर्नमेंट की स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हैं, पॉलिसीज हैं, उनसे एक कंटिन्यूड मोमेंटम मिलना चाहिए और Long Term में हमारे एक्सपोर्ट्स की एक अच्छी प्रोग्रेस होनी चाहिए, जो हमारे बिजनेस के लिए भी नतीजतन अच्छी ही है, लेकिन साथ में देश के लिए भी काफ़ी अच्छी है। जो आप पहले क्वार्टर की बात कर रहे हैं उसमें मुझे लगता है कि थोड़ा सा मोमेंटम अभी लैग कर रहा है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो जो एक्सपोर्ट्स हैं उसमें अगर आप पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को एक बार के लिए हटा दें तो आप देखेंगे कि जैसे जून के महीने में जो 16 परसेंट की हमें एक्सपोर्ट की ग्रोथ दिखती है, उसमें अगर नॉन पेट्रोलियम देखते हैं तो लगभग पाँच छः परसेंट के आसपास की ही ग्रोथ आती है। तो एक हल्का मोमेंटम कम हुआ है, जो कि जैसे प्लास्टिक है, केमिकल्स हैं, कुछ इस तरह के जो सेगमेंट्स हैं वहाँ पे हमारे एक्सपोर्ट्स थोड़े से एक स्लो डाउन हुए हैं। इनफैक्ट हल्का सा थोड़ा कॉन्ट्रेक्शन हुआ है कुछ एक दो जगहों पे। और इम्पोर्ट साइड में वही कैटेगरीज में प्लास्टिक है, केमिकल्स है, वहाँ पे एक्चुअली ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा रही है। तो जो जून का महीना है उसमें अगर अप्रैल मई के कंपनी में हल्की सी एक मोमेंटम में थोड़ा सा आ, कमी देखता हूँ मैं पर्सनली, अगर आप मुझसे पूछें तो एक्सपोर्ट में, लेकिन ये एक शॉर्ट टर्म है। जहाँ तक Long Term की बात है, अगर आप देखेंगे तो जो हमने इंडस्ट्रीज में रिफॉर्म किया है, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में एक्सपोर्ट लगातार अच्छे रहे हैं क्योंकि वहाँ पे गवर्नमेंट की बेहतरीन पॉलिसीज रही हैं। अभी हमने देखा है पिछले गत वर्षों में टॉय इंडस्ट्री में किस तरह से एक अच्छी ग्रोथ आई है। तो मुझे लगता है एक एक करके इंडस्ट्रीज के ऊपर जो है, इंडस्ट्रीज में जो एंटरप्रेन्योरशिप है प्लस जो गवर्नमेंट का सपोर्ट है, एक राइट पॉलिसी फ्रेमवर्क है, इन सब चीज़ों के चलते हुए एक्सपोर्ट ग्रोथ को लेके एक Long Term में हमारा एक पॉजिटिव व्यू है। और हमारे बिजनेस के लिए नेचुरली एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट दोनों ही सिचुएशंस में, क्योंकि कार्गो है जिसको या तो कंट्री में लाना है या ले जाना है, दोनों ही सिचुएशन में हमारे बिजनेस के लिए ट्रेड ग्रोथ बहुत ही फायदेमंद होती है।
रवि, ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि एक्सपोर्ट बढ़ रहा है, उसका बेनिफिट है। एक फ्रंट पर हमको और भी अच्छी चीज़ दिखी, वो थी रेलवे का भी फ्रेट अब अपने 22 महीनों के उच्चतम स्तरों पर पहुंचा है और ये कोविड के बाद अब और भी ज़्यादा बेहतर होता हुआ दिख रहा है। आपको इससे कितना बेनिफिट मिलता है, आपकी कंपनी इस बिजनेस से किस तरह से कनेक्टेड है?
हमारा जो है रेल बिजनेस में एज सच पार्टिसिपेशन कम है, लेकिन जो आप रेलवेज के नंबर बता रहे हैं वो भी एक तरह से स्टोरी है कि किस तरह से डोमेस्टिक कंजम्पशन और ट्रेड लगातार बढ़ रहा है और एक्सपोर्ट में और इम्पोर्ट में भी उनका योगदान है। तो ये ओवरऑल एक जो ट्रेड का फ्लो है उसको आ, समझाता है कि जब रेलवेज में हम एक सशक्त परफॉर्मेंस देखते हैं तो वो ओवरऑल लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री के लिए भी एक अपॉर्चुनिटी दिखाता है, चाहे वो आज एक्सप्रेस लॉजिस्टिक्स हो जो कि डोमेस्टिक कार्गो कैरी करते हैं हम लोग, या इंटरनेशनल हो। जो रेलवे की परफॉर्मेंस आप बता रहे हैं वही एक लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री को दिखाता है कि जो अपॉर्चुनिटी है ट्रेड ग्रोथ के साथ में, तो वो हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी स्थिति है।
Right right. देखिए, एक बात निकल के आ रही है जब हम स्ट्रेटेजिस्ट से बात करते हैं, एनालिस्ट से बात करते हैं कि ये जो आ, कच्चे तेल के जो भाव हैं, क्रूड ऑयल प्राइसेस, वो कूल ऑफ हो गए और उसकी वजह से ऑपरेटिंग कॉस्ट लॉजिस्टिक कंपनीज की जैसे आपकी हैं, काफ़ी ज़्यादा रिलीफ है वहाँ पे ऑपरेटिंग कॉस्ट में, क्योंकि मार्जिन आपके कम होते हैं। जो आ, पेट्रोल डीजल, डीजल का, not petrol, diesel का जो भाव है कम हो गया थोड़ा सा, तो आप उसके बारे में क्या क्लैरिटी देंगे?
तो जो अभी हमने क्रूड में देखा है पिछले दो दिन में पर्टिकुलरली काफ़ी एक शार्प गिरावट आई है क्रूड की प्राइसेस में, जो कि एक अच्छी चीज़ है क्योंकि जो इंटरनेशनली जो शिपिंग में बंकर फ्यूल प्राइसेस हैं या इवन हमारे डोमेस्टिक साइड में जो ट्रक्स के लिए डीजल प्राइसेस वगैरह उनके ऊपर काफ़ी प्रेशर था। हालांकि अगर आप देखेंगे तो पिछले पाँच छः महीने में प्राइसेस उतनी बढ़ी नहीं है इंडिया में, लेकिन एक प्रेशर लगातार है इंटरनेशनल क्रूड प्राइसेस की वजह से। उस गिरावट आने से दोनों तरफ रिलीफ मिलेगा, डोमेस्टिक में भी और इंटरनेशनल में भी, जिसकी वजह से लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कम होनी चाहिए, फ्रेट रेट्स थोड़ी सी उसमें एक सॉफ्टनेस आनी चाहिए जो कि इंडस्ट्री के लिए, ट्रेड के लिए अच्छा है। जहां तक हमारी बात है तो हमारे लिए फ्रेट एक तरह से पास थ्रू कॉस्ट होती है, इसका हमारे ऊपर मार्जिन के ऊपर फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर फ्रेट रेट्स एक रीजनेबल लेवल पे रहती है उसकी वजह से ट्रेड अच्छा ग्रो करता है, तो नेचुरली जितना ट्रेड ग्रो करेगा उतना ही लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री के लिए अपॉर्चुनिटी, तो हमारे लिए एक अच्छी चीज़ है।
Alright, absolutely mister Ravi, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी ये सारी डिटेल्स हमसे शेयर करने के लिए और आज हमें समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो Allcargo Logistics के मैनेजमेंट हमसे बात कर रहे थे, लेकिन इस बीच एक फ्लैश।